चौसठ योगिनी मंदिर भारत की पावन भूमि पर अनेकों धार्मिक स्थल मौजूद हैं। सभी धार्मिक स्थल अपनी स्थापत्य कला और चमत्कारिक इतिहास के लिए प्रसिद्ध हैं। भारत में प्रसिद्ध मंदिरों में से एक चौसठ योगिनी मंदिर का इतिहास भी रोचक और रहस्यों से भरा हुआ है। चौसठ योगिनी मंदिर मध्य प्रदेश के मुरैना ज़िले के मीतावली गाँव में स्थित है। इसके अलावा भारत में चौसठ योगिनी के दो मंदिर उड़ीसा में स्थित है। आज हम आपको मध्य प्रदेश के मुरैना ज़िले में स्थित चौसठ योगिनी मंदिर से जुड़ा रोचक इतिहास बताएँगे। तांत्रिक यूनिवर्सिटी के नाम से भी है प्रसिद्ध। मान्यता है कि चौसठ योगिनी मंदिर का निर्माण 1323 ईस्वी में प्रतिहार वंश के राजपूत राजवंश के राजा देवपाल ने करवाया था। यह मंदिर गोलाकार है और पहाड़ पर 100 फीट की ऊंचाई पर स्थिति है। इस मंदिर की सभी योगिनी तंत्र मंत्र विद्या और योग से संबंधित मानी जाती है। इस मंदिर में कुल चौसठ कमरे बने हैं। प्रत्येक कमरे में शिवलिंग स्थापित है। मंदिर में मंडपनुमा द्वार बना है जिसमें एक विशाल शिवलिंग स्थापित है। पंडित इंद्रमणि घनस्याल बताते हैं कि प्राचीन काल से देश विदेश से लोग इस मंदिर में तंत्र विद्या सीखने आते थे। इस मंदिर को तांत्रिक यूनिवर्सिटी के नाम से जाना जाता था। कहते हैं कि चौसठ योगिनी माता माँ काली का अवतार है। इस मंदिर में प्रत्येक चौसठ कमरों में माता योगिनी की मूर्ति स्थापित है, इसलिए इस मंदिर का नाम चौसठ योगिनी है। संसद भवन की तरह बनावट। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार आज भी इस मंदिर में शिव जी की चौसठ योगिनी को जागृत किया जाता है। मान्यता है कि यह मंदिर शिव जी के तंत्र मंत्र के कवच से ढका हुआ है। इस मंदिर तक पहुँचने के लिए 200 सीढ़ियाँ पार करनी होती हैं। चौसठ योगिनी मंदिर में रात के समय किसी को भी रुकने की अनुमति नहीं होती है। इस मंदिर की बनावट शैली की तुलना भारत के संसद भवन से भी की जाती है। ये गोलाकार मंदिर है। भारत में गोलाकार मंदिरों की संख्या बहुत कम है। यह उन मंदिरों में से एक है। यह एक योगिनी मंदिर है जो चौसठ योगिनियों को समर्पित है। यह बाहरी रूप से 170 फीट की त्रिज्या के साथ आकार में गोलाकार है और इसके आंतरिक भाग के भीतर चौसठ छोटे कक्ष हैं। मुख्य केंद्रीय मंदिर में स्लैब के आवरण है जो एक बड़े भूमिगत भंडारण के लिए वर्षा जल को संचित करने के लिए उनमें छिद्र हैं। छत से पाइपलाइन बारिश के पानी को स्टोरेज तक ले जाती है। मंदिर की संरचना इस प्रकार है कि इस पर कई भूकंप के झटके झेलने के बाद भी यह मंदिर सुरक्षित है। ये भूकंपीय क्षेत्र तीन में है। कई जिज्ञासु आगंतुकों ने इस मंदिर की तुलना भारतीय संसद भवन से की है क्योंकि दोनों ही शैली में गोलाकार।
कैसे पहुंचे? बाय एयर मितावली से निकटतम हवाई अड्डा ग्वालियर हवाई अड्डा है, जो लगभग 30 किलोमीटर दूर स्थित है। हवाई अड्डों से दूरी ग्वालियर एयरपोर्ट 30 किलोमीटर, झांसी हवाई अड्डा 123.9 किलोमीटर। ट्रेन द्वारा मितावली से निकटतम railway station Gohad road railway station है। मितावली से गोहद रोड रेलवे स्टेशन की दूरी लगभग 18 किलोमीटर है। निकटतम रेलवे स्टेशन और मितावली से इसकी दूरी इस प्रकार है। Gohad road railway station 18 kilometre, Malanpur railway station 20 kilometre. सड़क के द्वारा मिताली मुरैना और ग्वालियर से बस सेवा द्वारा जुड़ी हुई है। ये मुरैना से लगभग 25 किलोमीटर और ग्वालियर से 55 किलोमीटर दूर है। मुझे आशा है कि आपको मेरे वीडियो में साझा की गई जानकारी पसंद आई होगी। कृपया लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना न।